माँ gayatri का ये पावन मंत्र वैदिक साहित्य में आया, वैदिक परंपरा में आया। एक ऐसा पवित्र मंत्र है, एक ऐसा अनुकरणीय मंत्र है जो हर साधक को, हर शिष्य को, हर याजक को एक ही शिक्षा, एक ही सूत्र, एक ही आदर्श की ओर चलने के लिए प्रेरित करता है। और वो ये कि जो मनुष्य का जीवन है वो हम लोगों को एक सौभाग्य के रूप में भी मिला है और एक संभावना के रूप में भी मिला है। एक ऐसी संभावना के रूप में मिला है जहाँ पर इस संभावना के सूत्रधार हमारे अलावा और कोई है नहीं। यदि हम लोग चाहें तो इस मनुष्य के जीवन को उस ओर ले जा सकते हैं जहाँ पर पाप की, पतन की, पराभव की खाइयाँ हैं। सिर्फ व्यक्ति के चिंतन को दूषित होने की आवश्यकता है, मन को विकृत होने की आवश्यकता है, भावनाओं को विभत्स होने की आवश्यकता है और उसी व्यक्ति को अपराधी बनते, पापी बनते, दुष्ट बनते, प्रेत, पिशाच, पशु बनते वक्त लगता नहीं है। व्यक्ति का जीवन यदि नीचे की ओर चला जाए, उस ओर चला जाए जहाँ पर व्यक्ति अपने जीवन को भ्रम में, भूल में, भ्रांतियों में, भटकावों में उलझा करके रख देता है, तो उधर मनुष्य के हिस्से में सिर्फ ग्लानि और निराशा आती है। एक संभावना हमारे जीवन की वो है जो हमें नीचे की ओर लेकर के जाती है, और दूसरी संभावना हर व्यक्ति के अंदर, हर मनुष्य के अंदर, हर इंसान के अंदर उस रूप में सुरक्षित है जिसको गुरुदेव ने मनुष्य में देवत्व का उदय, धरती पर स्वर्ग का अवतरण कह करके पुकारा। ये कहा कि हम में से हर व्यक्ति उसी ईश्वर की चेतना को लेकर के धरती पर आया और यदि हम लोग अपने अंदर छुपे उस ईश्वर को, भगवान को, परमात्मा को जगा पाते हैं तो किसी अन्य स्वर्ग को देखने की आवश्यकता फिर रह नहीं जाती। ये धरती स्वर्ग में बदल जाती है। हमारे अंदर की एक संभावना वो जो हमें पशु बनने की ओर लेकर के जाती है, दूसरी वो जो परमात्मा बनाती है। नीचे गिर गए तो वही व्यक्ति उंगलीमाल हो जाता है और ऊपर उठ गया तो वही व्यक्ति बुद्ध कहलाता है। नीचे की ओर वो यात्रा है जो मनुष्य को सिर्फ पाप के द्वार पर ले जाकर के खड़ी करती है, और दूसरी संभावना वो जो हमारे चिंतन को प्रकाशित करती है, व्यक्तित्व को उज्जवल करती है, जीवन को आलोकित करती है और मनुष्य के अंदर उस महामानव को, उस महापुरुष को जन्म देती है जो न केवल अपना कल्याण करते हैं बल्कि इतिहास में एक ऐसी धारा को खींच करके जाते हैं जिस पर अनेकों चलने में स्वयं को भी गौरवान्वित अनुभव कर पाते हैं। और वो संभावना जगाने का जो मंत्र है वो gayatri का ये पावन मंत्र है। स्मरण दिलाता है कि मनुष्य का जीवन, मनुष्य का शरीर, मनुष्य का चित्त, मनुष्य की जीवन शैली, मनुष्य के जीवन का दृष्टिकोण हम में से हर व्यक्ति को प्राप्त है और इसमें से संगीत वही निकलता है जिस तान को हम लोग छेड़ते हैं। हम चाहें तो इस मनुष्य के जीवन में गुरुदेव को पैदा कर सकते हैं, विवेकानंद को पैदा कर सकते हैं। संभावना हर व्यक्ति के भीतर है।
और ये चयन की सुविधा भगवान ने हम में से हर एक को दी कि हम चाहें तो उस मार्ग की ओर बढ़ सकते हैं।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि gayatri pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।